देखे वंदे भारत की जो खासियत है वो यही है कि आपको ऑन टाइम ही पहुचाती है ज्यादा डीले होती नहीं और सारे ट्रेन रुख जाते हैं यह जब निकल जाती है तब जाके और ट्रेंडी पाफ चते हैं तो काफी लंबे इंतिजार के बाद फाइनले गोंती नगर पटना वंदे भारत एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर एक पर अराइव हो रही है अध्या धाम जंक्शन पर आप एक्स्लूजिव फुटेश देख पा रहे होंगे पहली बार आप बैठें चेयर कार का एक्सप्रेइंस अच्छा रहा है और जो हम लोगों को मिला था स्नैक्स वगरा वो कैसा था ठीक था नॉर्मली वेगर देखा जाये तो इंडियन रेलवे एक ऐसा नेटवर्ग जो नजाने आपस में कितने राजियों को कितने सहरों को एक दूसरे से कनेक्ट करती है और इसी इंडियन डेलवे में आज के समय में नजाने कितने वंदे भारत दोड़ रही है इसी वंदे भारत में से एक वंदे भारत है इसमें आज हम ट्रावल करने वाले हैं स्वागत है आप सबका एक और ने प्यारे से व्लॉग में मिरे नाम है आयूश और आप देख रहे हैं आपका प्यारा यूट्यूब चैनल टेंपल पॉइंट आज हम ट्रावल करने वाले हैं 22346 गोमती नगर पटना वंदे भारत एक्सप्रेस में जो की गोमती नगर से चलकर पटना तक जाती है हम बैसे कली ट्रावल करने वाले हैं अयुद्य धाम जंक्शन से वारनसी जंक्शन तक तो हमारे साथ इस सफर नामे में आप शामिल हो जा रहे हैं आशा करेंगे कि सफर आपको बहुत जड़ा पसंद आएगा तो लास तक देखिएगा बने रहीएगा और कॉमेंट में अयुद्य धाम जंक्शन का स्टेशन कोड एंटर कर दीजेगा अब यह मौजूद हैं अयुद्य धाम जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर ए और यह नजारा आपको अयुद्य धाम जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर एक से अभी यहां पर काम on development है चल रहा है वर्क चल रहा है उपर देखिए उपर भी काफी चीजें डबलब किया जा रहा है सामने आप देख रहे हैं प्लेटफॉर्म नंबर एक पर वंदे भारत आने वाली है और अभी अयुद्या केंट से निकले हुए देखते हैं कितने टाइम में आती आती है तो आपको अराइवल दिखाएंगे अंदर चलेंगे सारा कुछ शेर करेंगे आप बने रहीएगा और दिखिए गेट ने अलग अलग है बारा गेट 11 यहां पर और आगे अदर गेट मिलेगा आपको एकजिटिंग इंटरिंग बहुत अलग अलग गेट से है चलिए मैं मिलता हूं आप से जल्द ही आप बने रहीएगा हमारे साथ वर्चुल ट्रेन जरनी करिएगा क्रेश देखिए लोगों में क्रेश देखिए तो काफी लंबे इंतिजार के ब अच्छी बात है सर एप्रिशेट कर रहे हैं बहुत बड़ी बात है और लिटरली अगर देखा जाए तो हम लोग अगर सुरच्छी तहना देल्वे में तो सर की वज़े से जैन सक्ट फाइनली वंदिवार नमारा आ चुका है और सफर नाम आगे चल रहे हैं सी 3 कोच है हम दरवाजा खुलते ही लोगोबर बंढेट लीज़ेगी यह होता है लोगोबर लोगोब सेवेंटीइट तक है लोग एधर से इंट्री करना है मुर्ण कि पाइनली हम ऑन बोर्ड कर चुके हैं वंदे भारत में हमारी ट्रेन अल्मोस्ट दस मिनट टीले है और ऑन बोर्ड करते हमें मिल जाता है पानी कि ये बॉटल अब आगे जहां जहां जो जो चीज मिलेगा वह हम शेर करें क्योंकि हमने हाँ पर जो हुला वह थ्याइक इंक्लूड कि होगा है अश्यूर करेंगे हमारे साथ ऐसे अधीज ही सत्राशा देखने को मिलती है अलागे चलिए हुआ ताइम बाद आपके लिए वन्टे भारत अक्सक्रेस का एक वर्च्वल ट्रें जरूर्णी आ झाल झाल तो वंदे भारत में आचुका है स्नैक्स और हमने इसे टिकट में ही जो है इंक्लूड किया था अगर आप इसे नहीं लेते तो आपका लगभग 50 से 60 रुपे माइनस हो जाता है यहां पे हमें सबसे पहले दिया गया है गोवावा जूस इसको हम रखते हैं साइड में यह देख लिए आप कहा सकते से कचोड़ी और यह मिलता है टी पाउडर यहां पे आपको मिलता है सॉस कि अधर आप देख लिजें तो आपको मिल जाता है मिक्स्चर नमकीन और यह मिल जाता है आपको वैजल्ड़ साथ यहां पर हैंसेनिटाइजर तो यह आपको ओवरॉल मिल जाता है जो है अगर आप इंक्लूड करते हैं तो अब टेस्ट करते हैं अपना एक्स्पिरिएंस di शेयर करेंगे और आगे भी जो लोग हमारे साथ ट्रावल करने उनसे भी एक्स्पिएयर सेयर करेंगे आप समय आपको वंदे भारत का वाश्रूम दिखा रहेगा की वाश्रूम कैसा है इंडियन स्टाइल है और वैस्टर इस्टाइल है अब आते हैं और आपको दिखा जएते हैं तो इस दितों पॉष्टराग गाइस आप ऐसे इंटर करेंगे दिल्कुल दिखेंगे का फी थै WR. लेकिन K. 한데 हो भारत का वोश्रूम आप आ सकते हैं देख सकते हैं वंदे भारत का सफर चल रहा हूँ और आप समय है आप से टिकट के कॉस्ट को शेर करने का दरसल मैं ट्रावल कर रहा हूँ अयोध्य दाम जंक्सन से वारणसी तक और मैंने कॉस्ट पे किया है सीसी यहनी चेयर कार का लगवाग छेसो पचास रुपे जिसमें मैं ट्रावल कर रहा हूँ एक्स्टूडिव क्लास की बात की जाए तो इसका कॉस्ट बारसो पचास रुपे हैं आप अपने एकॉर्डिंग जहां से जहां तक आपको ट्रावल करना है वह चक कर लीजेगा प्राइस आपको देखने को मिल जागा इंटरेट पर बात करें अगर प्राइस की तो अगर आप स्नेक्स को हटा देते हैं तो पचास से साथ रुपे करना पड़ेगा इंक्लूडिंग स्नेक्स अब यहाँ पर क्या होता है ना कि डिफ्रेंशीएट ही हो जाता है एक्स्कुडिव क्लास और सीची क्लास में कि उसमें आप पूरा सीट को रोडेट कर सकते हैं इसमें आ बने रहीए तो बताते रहिए कोमेंट के माध्यanne से feedback शेर करते रहिए चलिए आगे इसका कोई juris जहने वाला है डारेक्ट यै और फिर से उट रहिंगे और रहें गिर ऩर्ण काँवरम में अब ढहीजिस क hovering कि इस प् slim ली आप क्वर्ण के वनढे बहुंत तो अल्मोस्ट हमारी ट्रेन अब वारानसी जंक्शन रीच करने वाली है और हम बात कर लेते हैं ट्रेन के स्टॉपच की छों होती है उसके बाद इसका हाइट जो है वो पढ़ जाता है अरुद्य हद्धाम की वारानसी जंक्शन और वारा नशी जंक्शन के बाद डी यू याहिए ब्सके बकसर होते हुए पहँच जाती है पट्ना तो इसके लगबग लगबग रोल और इस तरह कि स्टॉपच कर यही है कि आपको उन टाइम ही पहुच आती है ज्यादा डीली होती नहीं और सारे ट्रेन रूख जाते हैं यह जब निकल जाती है तब जाके और ट्रेंडे पार चोते हैं तो चली अच्छा था वैसे मैंने जब डैली टू वारा नसी वंदे बार से सफर किया था तो वैसा एक एक्सपिरियंस को मैं भूल नहीं सकता बैठे बैठे आड़ गंटे ट्रावल करना बहुत ज्यादा लेदी हो जाता लेकिन दो गंटे का टाइम टेकिन था तो जल्दी रीच करेंगे और आपसे आपका जो हमारा सफर है वो समाप्त होगा वारान इसी जिंक्शन पर अगर आपको अच्छा लग रहे वलॉग के को का 멣े घर जो सफ़ुर कि हमेरे व्लॉग आपको कैसा लगा तो अभी हमारे साथ देखें हमारे मामा जी हैं और TED बाना चीजित के को नौघ भारत का एक्सपीरियंस कैसा रहा फेले वह वार्ट पहली बारा बैठे चेर च About a रै। ये कह सकते हैं कि अच्छा था और हमारा वियात्रा यहां पर समाप तुने वाला है बड़ा अच्छा लगा कि फाइंडली वंदे भारत से सफर करने का मौगा मिला मामा जी और लोगों क्या कहना चाहेंगे आप लोग भी आईए और टेंपल पॉइंट जो है आप चैनल है उसे सब्क्राइब पर जुड़िए उनसे आप कोई प्रॉप दिक्कत हो तो आप इन भाईया से सफर खरी आयू समर मांते हैं चलिए बहुत बहुत धन्यवाद मामा चैनले क्लिब में द्धबाग ढाईगंटे का सफर करके हम पहुथ चुक्छे हैं वारानसी जंक्शन और वंदे भारत का एकप्रियंस अच्छा ही था अगर देखिए वारानसी जंक्शन की बात करें तो वन अफ यह स्टेशन है वारानसी का और सारी प्रीमियम ट्रेने और पैसेंजेंट ट्रेने भी यहां पर आकर रुख जाती हैं अब देखिए हमारी ट्रेन ओवरॉल 20 मिनेट डिले थी अब यहां से बहार चल रहे हैं और फिर एक नया सफर नामा लेकर बहुत जल्दी प्रसुत करने वाले हैं आपके लिए नई ट्रेन जरनी अब कै आप लोग उसे सपोर्ट करेंगा शेयर करेंगे चलिए कमेंट करके बताएगा लाइक कर दिएगा शेयर कर दिएगा अपने शोचल मीडिया पे फिर मिलेंगे जल्दी आप से जय हिंद गाद ब्लस्य वाल जय हिंद जय माता दी